नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है SANJEEV VARSHNEY और आप देख रहे हैं TELECOM GURU यूट्यूब चैनल। और आज का जो हमारा ये वीडियो है, ये PANASONIC का डिजिटल जो सिस्टम होता है EPABX system, model number है KXTDE600 या KXTDA200 या 100, उसमें आप बैकअप कैसे ले सकते हैं। तो ये इस पर्पज़ से है कि आप किस तरह से अपने सिस्टम का बैकअप आप सेव कर सकते हैं और अपलोड कर सकते हैं जब, जब आपको ज़रूरत हो। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने KXTDE600 system connect किया हुआ है और यहाँ पर हमने एक्सटेंशन सेटिंग्स ओपन किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका कॉन्फ़िगरेशन भी चेक कर सकते हैं। तो हम स्लॉट में जाके एक बार कॉन्फ़िगरेशन चेक करते हैं और फिर उसके बाद हम आपको प्रोसेस बताएंगे कि कैसे आप इसका बैकअप लेंगे और, और कैसे इसको बैकअप को आप दोबारा अपलोड कर सकते हैं। देखिए, ये यहाँ पर जैसे फुल कॉन्फ़िगरेशन आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पर हमारे 24 एक्सटेंशंस के कार्ड्स लगे हुए हैं हमारे सिस्टम के अंदर। इसको अब हम क्लोज़ कर देते हैं और फिर हम इसको, इसके लिए जो हम जब भी आपको बैकअप लेना है तो आप यूटिलिटीज़ में जाएंगे और यहाँ पर फाइल ट्रांसफ़र, देखिए जो ऑप्शन यहाँ पर आता है second option file transfer from PBX to PC, इसको सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद जो यहाँ पर फाइल्स कुछ ओपन होंगी, जो फाइल्स आपकी ओपन होंगी वहाँ पर आप देखेंगे कि देखिए ये स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर DDSYS ये जो फाइल आपकी आ रही है, इस फाइल को आप कॉपी करेंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर DGSYS, तो इसको आप ट्रांसफ़र प्रेस करेंगे और उसके बाद आप लोकेशन देंगे। लोकेशन का मतलब कि कहाँ पर आप इस फाइल को सेव करना चाहते हैं, यानी इसके बैकअप को आप कहाँ पर सेव करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर ट्रांसफ़र की की प्रेस करेंगे। तो जैसे ही हम ट्रांसफ़र की की प्रेस करेंगे तो आपका ये ऑटोमेटिकली कोई पाथ सेलेक्ट कर सकता है, या आप अपना चाहें तो अपना डिज़ायर्ड पाथ भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये पाथ आपको जब भी बैकअप अपलोड करना है तो भी आपको यही पाथ आपको सेलेक्ट करना है और वहाँ पर आपको जो है transfer data from PC to PBX select करना है। तो यहाँ पर हम कोई भी एक फ़ाइल का नाम दे देंगे। यहाँ पर हम जो है सी ड्राइव में या जिसमें भी हम सेव करना चाहते हैं तो वहाँ पर हम इसको एक नाम दे दे रहे हैं। तो वो रैंडम आप कोई भी नाम दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और फिर आप यहाँ पर इसको सेव करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे सेव करेंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे कि इसमें एक टाइमर स्टार्ट हो जाएगा। मीन्स मतलब एक इसमें कुछ टाइम लगता है बैकअप को सेव होने में। तो it can take मतलब 2-3 मिनट से भी ज़्यादा ये कई बार टाइम ले लेता है। तो आप उसको आप उसको पूरा टाइम दे सकते हैं कि मीन्स जो भी टाइम लगेगा। इस बीच में आपको ये ध्यान रखना है कि आपको किसी भी तरीके से आपको सिस्टम ऑफ नहीं होने देना है, क्योंकि अगर सिस्टम आपने ऑफ कर दिया तो आपका ये इफ़ेक्ट कर सकता है, यानी आपका जो है बैकअप करप्ट हो सकता है या फिर आपका जो है सिस्टम में भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पर देखिए अभी हमारा डेटा सेव हो रहा है और यहाँ पर आप नीचे देख रहे हैं कि एक परसेंटेज आ रहा है जिसमें कि ये सेव हो रहा है। तो यहाँ पर आपको 1-2 मिनट का टाइम लगेगा।
सेव करने के लिए। तो चलिए हम इसको कैरी फॉरवर्ड करके थोड़ा सा आगे ले चलते हैं। देखिए यहाँ पर आपका जो है ऑलमोस्ट डेटा काफ़ी हद तक सेव हो चुका है और ये हंड्रेड परसेंट ऑलमोस्ट हो चुका है। तो जैसे ही हमारा डेटा ये सेव होके हंड्रेड परसेंट हो जाता है तो हम उसको ओके कर देंगे और ओके करने के बाद इस बैकअप को हम सेव करके रखेंगे और जब भी हमें कभी इसे वापस बैक ट्रांसफ़र करना है तो हम उसमें backup from PC to PBX select करेंगे और तब हम उस इसी बैकअप पाथ को देंगे और उसको अपलोड कर देंगे। तो उसमें भी यह इतना ही टाइम लेगा। Thank you.